Hello and welcome to my channel Allviews Education. मैं रंजीत सिंह आपका स्वागत करता हूं। आज एक काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ रही है, Bihar को काफ़ी प्राउड होगा इस न्यूज़ पर कि 12,000 हॉर्स पावर की ट्रेन हमने डेवलप की है, ठीक है, वो अब इंडियन रेलवे ट्रैक्स पर बढ़ने के लिए रेडी है। तो देखते हैं इसके बारे में क्या है। तो देखते हैं, काफ़ी न्यूज़ कवरेज मिली है इसको, एक्सटेंसिवली न्यूज़ पेपर्स ने, सारे न्यूज़ चैनल्स ने इसको कवर किया है। मैंने एक दो न्यूज़ पेपर्स का यहाँ पे लिया है। देखिए न्यूज़ क्या है कि Indian railways most powerful 12,000 horse power made in Indian India's locomotive makes first commercial run. यानी आप समझ सकते हैं कि बा-, 12,000 हॉर्स पावर की जो पहली लोकोमोटिव जो इंडिया में ही तैयार हुई है वो उसकी कमर्शियल रन हो चुकी है, वो पहला रन अपना शुरू कर चुकी है, पहली दफ़ा वो इंडियन रेलवे ट्रैक्स पर दौड़ चुकी है। देखिए ये फाइनेंशियल एक्सप्रेस की न्यूज़ है, big Makein India success for Indian railway first 12,000 horse power electric motor joins network. यानी आप समझ सकते हैं कि 12,000 हॉर्स पावर की इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव हमारे पास पहले से नहीं थी, पहले जो हमारे पास थी मैक्सिमम पावर की वो थी, ठीक है। अभी हमारे पास 12,000 हॉर्स पावर की ट्रेन बन चुकी है और उसे बनाया किसने है, उसे बनाया है इलेक्ट्रिक लोको फैक्ट्री मधेपुरा में, ठीक है, बनाया गया है। तो काफ़ी प्राउड की बात है कि हमारे Bihar में इसका मैन्युफैक्चरिंग हुआ है। और ये आपको पता है डीजल, ए, डीजल मैं कह रहा हूँ, इलेक्ट्रिक लोको फैक्ट्री मधेपुरा जो है वो एक joint venture है Alstom, Alstom SA of France और इंडियन रेलवे के बीच। यानी Alstom SA france की कंपनी है और इंडियन रेलवे ऑब्वियस से बात है इंडिया, इंडिया की इंडियन रेलवे भारत सरकार की, इन दोनों का उसमें, अ, पैसा लगा हुआ है जो पच्चीस सौ करोड़, पच्चीस हज़ार करोड़ अराउंड डील है, पच्चीस हज़ार करोड़ की अराउंड डील है। अब इसमें शेयर है 74% इंडियन रेलवे की है, 74% इंडियन रेलवे की है और 26% Alstom SA की है जो फ्रांस की कंपनी है। मैंने आपको बता दिया। इसकी इनॉग्रेशन 2015 में हुई थी जब, अ, नरेंद्र मोदी जी हमारे नए नए प्रधानमंत्री बने थे, उसके बाद इसकी, अ, इनॉग्रेशन हुई थी। लेकिन मैन्युफैक्चरिंग इसकी अक्टूबर 2017 में यहाँ पे शुरू हुई थी। टारगेट क्या था? टारगेट ये था कि चार लोको, लोकोमोटिव्स 2019 में डिलीवर करने हैं, 35 2020 में और 60 2021 में, और फिर 100-100 करके हर साल डिलीवर करने हैं और टोटल 800 डिलीवर करने थे, ठीक है। इन टोटल 800 लोकोमोटिव्स डिलीवर करने थे यहाँ से, इट्स लोकोमोटिव फैक्ट्री से। तो आप समझ सकते हैं अभी जो हमारा ट्रेन जो लॉन्च हुआ है वो इस नंबर से लॉन्च हुआ है, WAG12B60027। अभी समझेंगे WAG का मतलब क्या है, ट्वेल्व बी का मतलब क्या है, और नंबर तो आप समझ सकते हैं ऐसा ही नंबर दिया जाता है। तो अभी मैं थोड़ा सा बात कर लूँ कि जो ड-, WAG12B जो है मैन्युफैक्चरिंग किया गया है Makein इंडिया की तरह, मैंने आपको बता दिया। और ये स्पेशली डिज़ाइन किया गया है डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर पर चलने के लिए। डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर क्या है वो भी मैं अभी बताऊंगा, ठीक है। अब इस पहली ट्रेन का जो सबसे पहली दफ़ा ये ट्रेन जो दौड़ी है वो मुगल सराय, जो दीनदयाल उपाध्याय हमारा जो है स्टेशन DDU, जो मुगल सराय का नाम DDU कर दिया गया था थोड़े दिन पहले, वो यूपी से लेकर बरवाडीह जंक्शन जो झारखंड में पड़ता है वहाँ तक पहली बार चली, ठीक है। और इसकी एवरेज स्पीड क्या थी और क्या है, 100 किलोमीटर पर आवर। इसकी मैक्सिमम स्पीड 120 किलोमीटर पर आवर हो सकती है, ठीक है। और ये क्या 6000 टन वेट जो है लेके जा सकती है, ठीक है। अब ये ग्रीन लोको कैटेगरी में भी आती है क्योंकि ये लो वोल्टेज केबल इस्तेमाल करती है और एलईडी वगैरह लैंप इसके अंदर सारे लगे हुए हैं, तो इसलिए ये ग्रीन लोको भी है, ठीक है। और, और भी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये जो भारत की एक्सट्रीम हीट होती है, जो हमारे काफ़ी टेम्परेचर कभी-कभी 40 के अराउंड चला जाता है किसी किसी स्टेट में, तो उसको भी ये झेल सकती है बिना किसी हार्म किए हुए। यानी सपोज कीजिए कि भीतर में कोई मटेरियल रखा हुआ है, ठीक है, कुछ भी रखा हुआ है, वो बाहरी टेम्परेचर से हार्म नहीं होगा उसको, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब समझते हैं डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। सबसे पहले डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का मतलब ये है कि जैसे आपको पता है कि हमारा जो Indian railway है, ठीक है, कहीं कहीं किसी किसी स्टेट में आपने देखा होगा लोकल ट्रेन्स के लिए अलग ट्रैक होता है, ठीक है, और वो उस पर दौड़ती है। वैसे ही फ्रेट के लिए, गुड्स कैरियर के लिए, गुड्स कैरी करने के लिए, गुड्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, ठीक है, भारत सरकार ने ये डिसीजन लिया था कि एक अलग से ट्रैक बनाया जाएगा जिस पर सिर्फ गुड्स ट्रांसपोर्ट किए जाएंगे, गुड्स लोकोमोटिव चलेंगी, ठीक है। और इसके लिए, इसके लिए फिफ्थ ईयर, फिफ्थ जो एलेवेंथ फाइव ईयर प्लान, प्लान था 2007 से 2012 में, उसमें इसका प्रपोजल आया था। और ये देखिए 1 2 3 4 5 6, ये, ये 6 कॉरिडोर का, ठीक है, प्रपोजल है, जिसमें से दो अभी तक ऑलरेडी पार्शियली ऑपरेशनल हो चुके हैं, जो ऑलरेडी दो अभी तक पार्शियली ऑपरेशनल हो चुके हैं, वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर और ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। बाकी सब अभी तैयार हो रहा है और ये सारी डिटेल्स इसमें ये है। तो आप डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का मतलब इतना समझ लीजिए कि जैसे कहीं कहीं किसी किसी स्टेट में लोकल ट्रेन के लिए हमारा स्पेशल ट्रैक्स है, वैसे ही हमारे गुड्स के, गुड्स को कैरी करने के लिए जो ट्रेन चलेंगी वो स्पेशल ट्रैक्स पर चलेंगी। इसका डेवलपमेंट हो रहा है इंडिया में, ठीक है। अभी समझते हैं WAG वगैरह का मतलब क्या है। WAG सबसे पहले आपको पता होगा कि हमारे भारत में जो गेज होता है ना, गेज रेलवे ट्रैक तीन या चार तरह के चीज़ पे चलती है, जो ट्रैक चलती है, जो ट्रैक्स के बीच में दो ट्रैक्स पैरेलल ट्रैक्स के बीच में डिस्टेंस होता है उसको गेज डिस्टेंस हम लोग बोलते हैं। तो सबसे पहला जो होता है वाइड या ब्रॉड गेज, ठीक है, जो लगभग पाँच फीट डिस्टेंस होता है दोनों के बीच में। दूसरा होता है metre gauge जिसमें तीन फीट की दूरी होती है। जेड होता है narrow gauge जो दो फीट छः इंच की दूरी होती है, और फिर narrow gauge भी हमारा होता है दो फीट का, जो एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यानी हमारा जो डब्लू रिप्रेजेंट करता है, जो WAG सपोज है, यानी डब्लू जो रिप्रेजेंट करता है कि वो ये रिप्रेजेंट करता है कि ये जो लोकोमोटिव है, ये जो ट्रेन की इंजन है, ये wide gauge पे चलेगी यानी ब्रॉड गेज पे चलेगी, यानी पाँच फीट छः, पाँच फीट समथिंग छः इंच के ट्रैक पर चलेगी। जो दूसरा लेटर होता है ए या फिर डी या फिर सी या ए, इसका मतलब क्या होता है? पावर मोटिव। ये पावर अपना कहाँ से डिराइव करता है? डीजल से डिराइव करता है तो वो डी लिखा रहेगा। अगर वो एसी इलेक्ट्रिक करंट से डिराइव करता है तो ए लिखा रहेगा। अगर वो फिर डीसी से डिराइव करता है तो फिर वहाँ पर सी लिखा रहेगा। इस तरह के कॉम्बिनेशंस लिखे रहेंगे, आप समझ सकते हैं। लास्ट जो होता है थर्ड, वो होता है जी या पी या फिर एम। जी मतलब क्या होता है? गुड्स, पी मतलब पैसेंजर, एम मतलब मिक्स्ड, यानी दोनों चीज़ वो कैरी करेगी। तो ऐसा होता है, कोडिंग किया जाता है हमारे ट्रेन के इंजन्स का। तो मान लीजिए सपोज कीजिए कि पहला WDM अगर लिखा हुआ है, यानी wide gauge पर चल रही होगी, वो डीजल से अपना पावर ड्राइव कर रही है। एम मतलब मिक्स्ड है, वो गुड्स और पैसेंजर दोनों को ले जाएगी। सपोज किसी ट्रेन पर आपने देखा लिखा हुआ है WAP, यानी ये क्या है, wide gauge पर चलेगी, एसी से चल रही है, एसी करंट से चल रही है और पैसेंजर को कैरी कर रही है। अगर आपने देखा WAG, यानी ये wide gauge पर चल रही है, एसी से चल रही है और गुड्स कैरी कर रही है। अगर आपने देखा सपोज WDG, यानी वो डीजल से चल रही है और गुड्स को कैरी कर रही है। उसके बाद एक नंबर आता है, नंबर आता है जनरली 12, 9, 8, 7 इस तरह से करके। तो ये आपका पावर जनरली बताता है कि कितना पावर ड्राइव कर रहा है। 9 मतलब जो अभी हमारा WAG12 लॉन्च हुआ है, इससे पहले जो सबसे बेस्ट थी WAG 9 थी, जो nine thousand horse power power drive करती थी। अभी जो अब मैंने दिखाया कि 12 आ गया WAG12, तो वो 12,000 हॉर्स पावर ड्राइव करती है पावर। आपको पता होना चाहिए 1 हॉर्स पावर जो होता है वो होता है हमारा 746 किलो वाट के अराउंड होता है, ठीक है। किलो वाट मैं बोल रहा हूँ, सॉरी, six hundred forty six, seven hundred forty six watt के अराउंड होता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा कोडिंग किया जाता है, ठीक है। और जो नंबर दिया जाता है वो तो नंबर सीरीज, उसका कोई मतलब नहीं है, ऐसे अपने समझने के लिए, उसका कोई टेक्निकल, अ, मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हैं। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा और पता चला होगा कि हमारे Bihar, Bihar के प्राउड करने के लिए अभी madhepura electric loco factory ने हमें थोड़ा सा मौका दिया है। तो इस मौका को आप भुनाएं और लोगों से शेयर करें कि देखिए हमने Bihar में तैयार किया है एक डीजल, अ, डीजल बोल रहा हूँ, इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव, ठीक है। और आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे साथ जुड़ जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। Thank you so much.